नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel DHAMAKA GK पर। दोस्तों आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ कला और गायन के क्षेत्र से जुड़े प्रसिद्ध व्यक्तियों से संबंधित प्रश्न। दोस्तों सभी प्रश्न एग्जाम सिलेक्टेड हैं और ये आपके एसएससी, डीएसएसबी, आरआरबी, एनटीपीसी और भी स्टेट लेवल की कई परीक्षाओं में वर्ष 2021 से 22 के दौरान पूछे गए हैं। इसलिए आप वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम वीडियो मिल सके। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों पहला प्रश्न है हमारे पास, योग सुंदर देसाई एक अग्रणी जिन्होंने स्वतंत्रता पूर्व युग में भारतीय नृत्य की दुनिया में कदम रखा, इनका जन्म 16 जुलाई 1921 को भारत के किस राज्य में हुआ था? प्रश्न है, योग सुंदर देसाई एक अग्रणी जिन्होंने स्वतंत्रता पूर्व युग में भारतीय नृत्य की दुनिया में कदम रखा, इनका जन्म 16 जुलाई 1921 को भारत के किस राज्य में हुआ था? आंसर है इसका भारत के गुजरात राज्य में। भारत के गुजरात राज्य में योग सुंदर देसाई का जन्म हुआ था 16 जुलाई 1921 को, तो ये आप जरूर याद रखें। और ये प्रश्न जो है ये आपके वर्ष 2022 की एसएससी सीएचएल परीक्षा में पूछा गया था। ये सभी प्रश्न आपके एकदम करंट से जो परीक्षाएं हुई है उन्हीं से मैंने लिए हैं, तो ये आप जरूर याद रखें और इन्हें आप जरूर पढ़ें। दूसरा प्रश्न है, केलुचरण महापात्र किस नृत्य के लिए प्रसिद्ध है? केलुचरण महापात्र किस नृत्य के लिए प्रसिद्ध है? आंसर है इसका ओडिसी शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए। ओडिसी शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए केलुचरण जो महापात्रा हैं वो प्रसिद्ध हैं। तीसरा प्रश्न है दोस्तों हमारे पास, नर्तकी नटराज जो कि पद्मश्री प्राप्त करने वाले पहले ट्रांसजेंडर व्यक्ति बने हैं, इन्हें पद्मश्री किस वर्ष में दिया गया था? नर्तकी नटराज जो कि पद्मश्री प्राप्त करने वाले पहले ट्रांसजेंडर व्यक्ति बने हैं, इन्हें पद्मश्री किस वर्ष में दिया गया था? आंसर इसका वर्ष 2019 में। वर्ष 2019 में वह इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला बनी है। वर्ष 2019 में वह इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला बनी है। चौथा प्रश्न है दोस्तों हमारे पास, नूरा सिस्टर भारतीय संगीत की किस गायन शैली के लिए प्रसिद्ध है? नूरा सिस्टर भारतीय संगीत की किस गायन शैली के लिए प्रसिद्ध है? आंसर है इसका सूफी। आंसर है इसका सूफी। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस vadya yantra के लिए जाने जाते हैं? उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस vadya yantra के लिए जाने जाते हैं? आंसर है इसका शहनाई। आंसर है इसका शहनाई। उस्ताद जो बिस्मिल्लाह खान हैं ये शहनाई वादक हैं। छठा प्रश्न है, इलाहाबाद के किस हिंदुस्तानी गायक को उनके प्रसिद्ध समकालीन गौहर जान के साथ वर्ष 1911 में दिल्ली दरबार में सम्राट जॉर्ज पंचम के लिए प्रदर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था? इलाहाबाद के किस हिंदुस्तानी गायक को उनके प्रसिद्ध समकालीन गौहर जान के साथ 1911 में दिल्ली दरबार में सम्राट जॉर्ज पंचम के लिए प्रदर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था? आंसर इसका जानकी बाई। जानकी बाई को जो है लोकप्रिय रूप से छप्पन छुरी या छप्पन छुरा घाव, गांव होगा, ये गांव नहीं होगा घाव, छप्पन छुरा घाव, छप्पन छुरा घाव वाली महिला के रूप में जाना जाता है। और आप ये याद रखिए कि जो जानकी बाई है इन्हें गौहर जान के साथ 1911 में दिल्ली दरबार में सम्राट जॉर्ज पंचम के लिए प्रदर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था।
सातवां प्रश्न है दोस्तों, मामे खान किस भारतीय राज्य के पार्श्व और लोक गायक है? मामे खान किस भारतीय राज्य के पार्श्व और लोक गायक है? आंसर है इसका राजस्थान। आंसर है इसका राजस्थान। डॉक्टर सुनंदा नायर को किस नृत्य शैली के लिए कलाकार, शिक्षक और प्रस्तावक के रूप में पहचाना जाता है? डॉक्टर सुनंदा नायर को किस नृत्य शैली के लिए कलाकार, शिक्षक और प्रस्तावक के रूप में पहचाना जाता है? आंसर है इसका मोहिनी अट्टम। आंसर है इसका मोहिनी अट्टम। डॉक्टर जो सुनंदा नायर है वो मोहिनी अट्टम से संबंधित है। नेक्स्ट है दोस्तों, मोहिनी अट्टम की मां के रूप में किसे जाना जाता है? मोहिनी अट्टम की मां के रूप में या जनक के रूप में किसे जाना जाता है? आंसर है इसका कल्याणी कुटी अम्मा। कल्याणी कुटी अम्मा, ये आप जरूर याद रखें। गोपाल प्रसाद दुबे किस नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? गोपाल प्रसाद दुबे किस नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? आंसर है इसका छाऊ नृत्य शैली के लिए। छाऊ नृत्य शैली के लिए गोपाल प्रसाद जो दुबे हैं ये छाऊ नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है दोस्तों, सर्वश्रेष्ठ ओरिजिनल स्कोर के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय संगीतकार कौन हैं? सर्वश्रेष्ठ ओरिजिनल स्कोर के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय संगीतकार कौन है? आंसर है इसका A R Rahman. A R Rahman. A R Rahman जी ने स्लम डॉग मिलेनियर में अपने काम के लिए वर्ष 2009 में दो ऑस्कर पुरस्कार इन्होंने जीते थे। उन्होंने सर्वश्रेष्ठ मूल स्कोर और सर्वश्रेष्ठ मूल गीत की श्रेणी में पुरस्कार जीते हैं। और रसूल पकुटी है, उन्होंने सर्वश्रेष्ठ ध्वनि मिश्रण के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीता है। और इसके अलावा जो भानु अथैया है, उन्होंने गांधी जो फिल्म थी उसमें अपने काम के लिए जो पोशाक डिजाइन उन्होंने की थी उसके लिए उन्हें ऑस्कर उन्होंने जीता था। इसके अलावा जो महबूब खान है, उन्होंने फिल्म मदर इंडिया के वो निर्देशक थे जिसे सर्वश्रेष्ठ विदेशी फिल्म श्रेणी में नामांकित किया गया था। तो ये पहली फिल्म थी मदर इंडिया जो ऑस्कर के लिए नामांकित की गई थी, जो भारत से थी। बारहवां प्रश्न है दोस्तों, पद्म श्री और पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित होने वाले सबसे कम उम्र के तबला वादक कौन बने हैं? पद्म श्री और पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित होने वाले सबसे कम उम्र के तबला वादक कौन बने हैं? आंसर इसका जाकिर हुसैन। आंसर इसका जाकिर हुसैन। जाकिर हुसैन जिनको पद्म श्री 1988 में और पद्म विभूषण सन 2002 में दिया गया था और हाल ही में इन्हें अभी सन 2023 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है जाकिर हुसैन को, जो कि तबला वादक है। तो ये भी आप जरूर याद रखिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिल सके। दोस्तों तेरहवां प्रश्न हमारे पास, शमशाद बेगम हिंदी फिल्मों के लिए पार्श्व गायन करने वाली पहली महिलाओं में से एक थी। हिंदी फिल्म संगीत के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए ओपी नैयर पुरस्कार उन्हें कब दिया गया था? शमशाद बेगम हिंदी फिल्मों के लिए पार्श्व गायन करने वाली पहली महिलाओं में से एक थी। हिंदी फिल्म संगीत के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए ओपी नैयर पुरस्कार उन्हें कब दिया गया था? शमशाद बेगम के बारे में आपसे पूछा गया है तो इन्हें जो ओपी नैयर पुरस्कार है इन्हें कब दिया गया था? आंसर इसका वर्ष 2009 में। वर्ष 2009 में शमशाद बेगम को ओपी नैयर पुरस्कार दिया गया था।
चौदह प्रश्न दोस्तों, भारत रत्न से सम्मानित होने वाला पहला भारतीय शास्त्रीय संगीतकार कौन था? भारत रत्न से सम्मानित होने वाला पहला भारतीय शास्त्रीय संगीतकार कौन था? आंसर इसका M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi को उन्नीस सौ अट्ठानवे में इन्हें भारत रत्न जो है वो दिया गया था और ये पहली शास्त्रीय संगीतकार बनी थी भारत रत्न से सम्मानित होने वाली। पंद्रह प्रश्न दोस्तों, लता मंगेशकर और बिस्मिल्लाह खान को भारत रत्न कब दिया गया था? लता मंगेशकर और बिस्मिल्लाह खान को भारत रत्न कब दिया गया था? आंसर इसका वर्ष 2001 में। वर्ष 2001 में लता मंगेशकर और बिस्मिल्लाह खान को भारत रत्न दिया गया था। बिस्मिल्लाह खान जो है वो शहनाई वादक है, ये भी आपने ऊपर प्रश्न में पढ़ा था। मधुलिता महापात्रा किस नृत्य शैली के लिए जानी जाती है? मधुलिता महापात्रा जो है वो किस नृत्य शैली के लिए जानी जाती है? आंसर है इसका ओडिसी शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए। ओडिसी शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए। सत्रह प्रश्न है, मीनाक्षी श्रीनिवासन किस नृत्य शैली के लिए जानी जाती है? मीनाक्षी श्रीनिवासन किस नृत्य शैली के लिए जानी जाती है? इन्होंने वर्ष 2011 में उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार भी प्राप्त किया था। मीनाक्षी श्रीनिवासन किस नृत्य शैली के लिए जानी जाती है? इन्होंने वर्ष 2011 में उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार भी प्राप्त किया था। आंसर है इसका भरतनाट्यम। भरतनाट्यम। मीनाक्षी जो श्रीनिवासन है ये भरतनाट्यम के लिए प्रसिद्ध हैं। शंभू महाराज किस नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? शंभू महाराज किस नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? आंसर है इसका कथक। बिरजू महाराज किस नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? बिरजू महाराज किस नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? आंसर है इसका कथक। शंभू महाराज और बिरजू महाराज दोनों ही कथक नृत्य से संबंधित हैं। लच्छू महाराज और शोभना नारायण किस नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? लच्छू महाराज और शोभना नारायण किस नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? आंसर है इसका कथक। शंभू महाराज, बिरजू महाराज और लच्छू महाराज तीनों ही कथक नृत्य से संबंधित है। इसके अलावा जो शोभना नारायण है वो भी कथक नृत्य से संबंधित है, ये आप जरूर याद रखें। स्वतंत्र भारत की पहली महिला शास्त्रीय नृत्यांगना कौन थी जिन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में नामित किया जा चुका है? स्वतंत्र भारत की पहली महिला शास्त्रीय नृत्यांगना कौन थी जिन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में नामित किया जा चुका है? आंसर है इसका रुक्मिणी देवी अरुंडेल। रुक्मिणी देवी अरुंडेल इन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में नामित किया गया था रुक्मिणी देवी अरुंडेल को, जो कि स्वतंत्र भारत की पहली महिला शास्त्रीय नृत्यांगना बनी थी। रुक्मिणी देवी अरुंडेल राज्यसभा के सदस्य के रूप में नामित होने वाली। रुक्मिणी देवी अरुंडेल किस शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित हैं? रुक्मिणी देवी जो अरुंडेल हैं ये किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? आंसर इसका भरतनाट्यम। पंडित रविशंकर किस हिंदुस्तानी शास्त्रीय वादन से संबंधित थे? पंडित रविशंकर किस हिंदुस्तानी शास्त्रीय वादन से संबंधित थे? आंसर है इसका सितार। आंसर है इसका सितार। सितार वादक थे पंडित रविशंकर और पंडित रविशंकर को वर्ष 1999 में भारत रत्न दिया गया था। वर्ष 1999 में पंडित रविशंकर को जो है भारत रत्न दिया गया था। और लता मंगेशकर और उस्ताद बिस्मिल्लाह खान को भी आपने ऊपर पढ़ा था कि सन 2001 में इन्हें भारत रत्न दिया गया था और पंडित रविशंकर जो है इन्हें उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत रत्न दिया गया था।
ये भी आप जरूर याद रखें। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास चौबीसवां प्रश्न, 2013 में किस नृत्यांगना को देवदासी राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? 2013 में किस नृत्यांगना को देवदासी राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? आंसर इसका जयप्रभा मेनन को भरतनाट्यम के लिए। जयप्रभा मेनन को भरतनाट्यम के लिए। ये भी आप जरूर याद रखें कि जो जयप्रभा मेनन है ये भरतनाट्यम नृत्य से संबंधित है। प्रेरणा देशपांडे को किस नृत्य में उनके योगदान के लिए वर्ष 2016 में देवदासी राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? प्रेरणा देशपांडे को किस शास्त्रीय नृत्य में उनके योगदान के लिए वर्ष 2016 में देवदासी राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? आंसर है इसका कथक नृत्य शैली में। कथक नृत्य शैली में। छब्बीसवां प्रश्न है दोस्तों, तुलसीदास बोरकर किस वादक से संबंधित हैं? तुलसीदास बोरकर किस वादक से संबंधित हैं? आंसर है इसका हारमोनियम। आंसर है इसका हारमोनियम। किस सादिर नर्तक को वर्ष 2022 में पद्मश्री दिया गया था? किस सादिर नर्तक को वर्ष 2022 में पद्मश्री दिया गया था? आंसर है इसका आर मुथुक्कन मम्मल। आर मुथुक्कन मम्मल। तो इन्हें जो है ये सादिर नर्तक हैं, सादिर यानी कि जो भरतनाट्यम जो नृत्य है उसके लिए इन्हें वर्ष 2022 में पद्मश्री दिया गया था, आर मुथुक्कन मम्मल। झावेरी बहनें किस शास्त्रीय नृत्य शैली से जुड़ी हैं? झावेरी बहनें किस शास्त्रीय नृत्य शैली से जुड़ी है? आंसर है इसका मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य शैली से। मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य शैली से। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करते हुए जरूर चले। दोस्तों उनतीसवां प्रश्न है, भीमसेन जोशी को भारत रत्न कब दिया गया था? भीमसेन जोशी को भारत रत्न कब दिया गया था? आंसर इसका वर्ष 2009 में। वर्ष 2009 में भीमसेन जोशी को जो है भारत रत्न दिया गया था। हलीम खान किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? हलीम खान किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? आंसर है इसका कुचिपुड़ी। हलीम खान जो है ये कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित है। यामिनी कृष्णमूर्ति, मल्लिका साराभाई, रागिनी देवी किस नृत्य से संबंधित है? यामिनी कृष्णमूर्ति, मल्लिका साराभाई, रागिनी देवी किस नृत्य से संबंधित है? आंसर है इसका कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य शैली से जो है वो यामिनी कृष्णमूर्ति, मल्लिका साराभाई, रागिनी देवी जो है ये संबंधित है। बत्तीसवां प्रश्न है दोस्तों, पंडित भीमसेन गुराचार्य जोशी का जन्म स्थान कौन सा है? पंडित भीमसेन गुराचार्य जोशी का जन्म स्थान कौन सा है? आंसर है इसका कर्नाटक। कर्नाटक राज्य है इनका जन्म स्थान पंडित भीमसेन गुराचार्य जोशी का। दोस्तों आगे प्रश्न हमारे पास तैंतीसवां प्रश्न, गुरु मकर ध्वजा दरोगा को भारत में किस प्रकार के नृत्य में उनके योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? गुरु मकर ध्वजा दरोगा को भारत में किस प्रकार के नृत्य में उनके योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? आंसर है इसका छाऊ नृत्य शैली के लिए। छाऊ नृत्य शैली के लिए।
चौंतीसवां प्रश्न है, छाऊ की कितनी नृत्य शैली है? छाऊ जो है वो कितने प्रकार की नृत्य शैली से संबंधित है? आंसर है इसका तीन प्रकार की। छाऊ जो नृत्य शैली है वो तीन प्रकार की पाई जाती है, जिसमें जो हमारे पास जो पहली है वो है पश्चिम बंगाल का पुरलिया छाऊ, झारखंड का सरायकेला छाऊ और उड़ीसा का मयूरभंज छाऊ। छाऊ जो है वो तीन नृत्य शैलियों में विभाजित है, जिसमें है पश्चिम बंगाल का पुरलिया छाऊ, झारखंड का सरायकेला छाऊ और उड़ीसा का मयूरभंज छाऊ। ये भी आप जरूर याद रखें। पैंतीसवां प्रश्न है दोस्तों, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित गुरु अमूवी सिंह को किस नृत्य शैली में यह पुरस्कार दिया गया था? पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित गुरु अमूवी सिंह को किस नृत्य शैली में जो है ये पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था? आंसर है इसका मणिपुरी नृत्य शैली के लिए। मणिपुर नृत्य शैली से संबंधित है ये गुरु अमूब सिंह और इन्हें इसी में योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। तो ये आप जरूर याद रखें कि जो गुरु अमूवी सिंह हैं ये मणिपुरी नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं। छत्तीसवां प्रश्न है दोस्तों, किसे अपने पिता उस्ताद बाबा अलाउद्दीन खान के अधीन शास्त्रीय संगीत में प्रशिक्षित किया गया था और उनकी मदद से उन्होंने मेहर सेनिया घराने की स्थापना की थी? इसे अपने पिता उस्ताद बाबा अलाउद्दीन खान के अधीन शास्त्रीय संगीत में प्रशिक्षित किया गया था और उनकी मदद से उन्होंने मेहर सेनिया घराने की स्थापना की थी। आंसर है इसका अन्नपूर्णा देवी। आंसर है इसका अन्नपूर्णा देवी। पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित गुरु गंगाधर प्रधान किस नृत्य शैली के कुशल नर्तक हैं? पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित गुरु गंगाधर प्रधान जो हैं वो किस नृत्य शैली के कुशल नर्तक हैं? आंसर है इसका ओडिसी। आंसर है इसका ओडिसी। ओडिसी नृत्य शैली से संबंधित है ये गुरु गंगाधर प्रधान और ये पद्मश्री पुरस्कार भी प्राप्त कर चुके हैं। अड़तीसवां प्रश्न है, सोनल मानसिंह किस नृत्य शैली से संबंधित हैं? सोनल मानसिंह किस नृत्य शैली से संबंधित है? आंसर है इसका ओडिसी। सोनल जो मानसिंह है ये ओडिसी नृत्य शैली से संबंधित है। यामिनी कृष्णमूर्ति कौन से नृत्य से संबंधित है? यामिनी कृष्णमूर्ति जो है ये कौन से नृत्य से संबंधित है? आंसर इसका भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी, ये दोनों नृत्य से संबंधित हैं। ये यामिनी कृष्णमूर्ति भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी दोनों ही नृत्य से ये संबंधित है। चालीसवां प्रश्न है, किसने उन्नीस सौ तिरानवे में ओडिसी नृत्य विद्यालय सर्जन की स्थापना की थी? किसने उन्नीस सौ तिरानवे में ओडिसी नृत्य विद्यालय सर्जन की स्थापना की थी? आंसर है इसका केलुचरण महापात्रा ने। केलुचरण महापात्रा ने जो यह है ओडिसी नृत्य से संबंधित है, इन्होंने ही ओडिसी नृत्य विद्यालय सर्जन जिसका नाम है इसकी स्थापना की थी केलुचरण महापात्रा ने। दोस्तों नेक्स्ट हमारे पास इकतालीसवां प्रश्न, मैतेराम रियांग। मैतेराम रियांग होगा दोस्तों ये रियांग, रियांग, ठीक है। मैतेराम रियांग यानी कि सत्यराम रियांग को किस लोक नृत्य में उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? मैतेराम रियांग यानी कि सत्यराम रियांग को किस लोक नृत्य में उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? आंसर है इसका होजागिरी। होजागिरी है जो कि त्रिपुरा का ये लोक नृत्य है होजागिरी, और इसी में इनके योगदान को देखते हुए इन्हें वर्ष 2021 में, वर्ष 2021 में इन्हें पद्मश्री जो है ये दिया गया था। तो ये आप जरूर याद रखें। और ये आपका एसएससी परीक्षा में ही पूछा गया प्रश्न है।
बयालीसवां प्रश्न है दोस्तों, उमा शर्मा किस नृत्य से संबंधित है? उमा शर्मा किस नृत्य से संबंधित है? आंसर है इसका कथक नृत्य से। सितारा देवी और शोभना नारायण किस नृत्य से संबंधित नृत्यांगना है? सितारा देवी और शोभना नारायण किस नृत्य से संबंधित नृत्यांगना है? आंसर है इसका कथक नृत्य से। कथक नृत्य से संबंधित है ये सितारा देवी और शोभना नारायण। चौवालीसवां प्रश्न है, तीजन बाई, झाड़ू राम देवांगन, रितु वर्मा, उषा बारले और शांतिबाई चेलक किस लोक संगीत के लिए प्रसिद्ध हैं? तीजन बाई, झाड़ू राम देवांगन, रितु वर्मा, उषा बारले और शांतिबाई चेलक किस लोक संगीत के लिए प्रसिद्ध हैं? आंसर है इसका पांडवानी। पांडवानी लोक संगीत है जो कि छत्तीसगढ़ की एक लोक गायन शैली है, जिसमें प्राचीन भारतीय महाकाव्य महाभारत की कहानियों का वर्णन शामिल होता है। तो ये आप जरूर याद रखिए कि जो तीजन बाई है, झाड़ू राम देवांगन है, रितु वर्मा, उषा बारले और शांतिबाई जो चेलक हैं, ये पांडवानी से संबंधित व्यक्ति हैं। पैंतालीसवां प्रश्न है, जतिन गोस्वामी किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? जतिन गोस्वामी किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? आंसर इसका सत्रिया नृत्य है जो कि असम का शास्त्रीय नृत्य है। जो जतिन गोस्वामी है ये सत्रिया नृत्य से संबंधित है और ये असम का शास्त्रीय नृत्य है। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिल सके। दोस्तों छियालीसवां प्रश्न है, गुरु पद्मजा रेड्डी को किस नृत्य शैली में उनके योगदान के लिए वर्ष 2022 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? गुरु पद्मजा रेड्डी को किस नृत्य शैली में उनके योगदान के लिए वर्ष 2022 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? आंसर है इसका कुचिपुड़ी नृत्य शैली के लिए। कुचिपुड़ी नृत्य शैली के लिए जो है गुरु पद्मजा रेड्डी को वर्ष 2022 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। नर्तकी नटराज किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? नर्तकी जो नटराज है ये किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है, जो कि पद्मश्री पुरस्कार पाने वाली पहली ट्रांस महिला बनी थी? पहली जो है ये पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली ट्रांस महिला बनी थी। आंसर है इसका भरतनाट्यम। भरतनाट्यम से संबंधित है ये नर्तकी नटराज। अड़तालीसवां प्रश्न है, सोनल मानसिंह किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? सोनल मानसिंह जो है ये किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? आंसर इसका भरतनाट्यम और ओडिसी। भरतनाट्यम और ओडिसी से संबंधित है ये सोनल मानसिंह। उनचास प्रश्न है, उस्ताद आमिर खान किस घराने से संबंधित थे? उस्ताद आमिर खान किस घराने से संबंधित थे? आंसर है इसका इंदौर घराने से। इंदौर घराने से जो है वो उस्ताद आमिर खान जो है ये संबंधित थे और उस्ताद आमिर खान ने ही इंदौर घराने के ये संस्थापक हैं। उस्ताद जो आमिर खान है ये इंदौर घराने के संस्थापक हैं, ये भी आप जरूर याद रखें। दोस्तों ये हमारा अंतिम प्रश्न है।
पचास प्रश्न, भूपेन हजारिका किस भारतीय राज्य से संबंधित हैं जिन्हें वर्ष 2019 में भारत रत्न पुरस्कार कला के क्षेत्र में दिया गया था? भूपेन हजारिका किस भारतीय राज्य से संबंधित हैं जिन्हें वर्ष 2019 में भारत रत्न पुरस्कार कला के क्षेत्र में दिया गया था? आंसर है इसका असम राज्य से। असम राज्य से संबंधित हैं ये भूपेन हजारिका और इन्हें ए बर्ड ऑफ ब्रह्मपुत्र भी कहा जाता है। ए बर्ड ऑफ ब्रह्मपुत्र भी इन्हें कहा जाता है और ये असम राज्य से संबंधित है भूपेन हजारिका। दोस्तों इसी अंतिम प्रश्न के साथ कला और गायन के क्षेत्र से जुड़े प्रसिद्ध व्यक्तियों से संबंधित प्रश्न पूरे होते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिल सके। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।